राग विज्ञान। नमो ताहि जाते भये अरहंतादि महान। करि मंगल करि हो महा ग्रंथ करन के काज। जाते मिले समाज सब पावे निज पद राज, पावे निज पद राज। इस भव तरु का मूल एक जानहु मिथ्या भाव। ताको करि निर्मूल अब करिए मोक्ष उपाव, करिए मोक्ष उपाव। मोक्ष मार्ग प्रकाशक नामक यह ग्रंथ आचार्य कल्प पंडित प्रवर टोडरमल जी साहब की यह सुंदर अनुपम रचना। यहाँ चारों अनुयोगों की चर्चा चलते हुए आज हम आ गए हैं द्रव्यानुयोग के संदर्भ में चर्चा करने के लिए। द्रव्यानुयोग में दोष कल्पना का निराकरण। ओहो, जगत में ऐसे जीव भी हैं जो जीव द्रव्यानुयोग में भी दोष लगाते हैं। ऐसे लोग भी हैं इस जगत में जो ये कहते हैं कि द्रव्यानुयोग का अध्ययन मनन मत करो। ऐसे लोग भी हैं जो ये कहते हैं द्रव्यानुयोग का अभ्यास मत करो। दुनिया में सब तरह के लोग हैं भैया, क्या करें। प्रथमानुयोग का निषेध करने वाले लोग तो बहुत हैं ही, बहुत सारे लोग चरणानुयोग का निषेध करने वाले हैं, बहुत सारे लोग करणानुयोग का निषेध करने वाले हैं। और इस जगत में, इस दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं, वास्तव में कुछ लोग तो अपन अपने ग्रुप समुदाय की दृष्टि से बात कर रहे हैं, सच्चाई तो यह है कि इस दुनिया में बहुतायत लोग ऐसे हैं जो द्रव्यानुयोग का निषेध कर रहे हैं। हम यदि बात कर रहे हैं अपने स्वाध्यायी लोगों के संदर्भ में, हम यदि बात कर रहे हैं मुमुक्षु लोगों के संदर्भ में, हम यदि बात कर रहे हैं आत्मार्थी लोगों के संबंध में, तो हम ये कहेंगे द्रव्यानुयोग ही पढ़ना चाहिए। सारे मुमुक्षु लोग, सारे आत्मार्थी लोग, सारे स्वाध्यायी लोग यही बात कहते हैं कि द्रव्यानुयोग पढ़ना चाहिए, द्रव्यानुयोग का अभ्यास किया जाना चाहिए। लेकिन यदि कुछ बाहर निकल कर के बात करते हैं तो लोग ऐसा कहते हैं, समयसार मत पढ़ो, नियमसार मत पढ़ो, इन ग्रंथों को मत पढ़ो। क्या समझ में आ रही है बात? माने बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ये कहते हुए आपको बिल्कुल स्पष्ट रीति से दिखाई देंगे, द्रव्यानुयोग जो है ये पढ़ने सुनने योग्य नहीं है, और दोष लगाते हैं। और दोष क्या बतलाते हैं, द्रव्यानुयोग के पढ़ने में गलती और कमी क्या बतलाते हैं, उसे हम यहाँ पढ़ रहे हैं। देखिए जरा, बात यहाँ चल रही है अपनी पेज नंबर है 292, दो सौ बानवे नंबर पेज है। दो सौ बानवे नंबर पेज पर द्रव्यानुयोग में दोष कल्पना का निराकरण। गुजराती में पेज नंबर 297 है, हिंदी में दो सौ बानवे है। द्रव्यानुयोग में दोष, दोष नहीं है द्रव्यानुयोग में, फिर कहूँगा वापस, चारों अनुयोगों में से किसी भी अनुयोग में दोष नहीं है। दोष तो कहीं नहीं है, दोष तो सिर्फ और सिर्फ अपनी कल्पना में है। वास्तव में जिनवाणी में दोष नहीं है, अज्ञानियों के ज्ञान में दोष है, अज्ञानियों के ज्ञान में और अज्ञानियों की मान्यता में। देखिए गुजराती कुछ पुस्तकों में 303 नंबर पेज भी है। तथा कितने ही जीव कहते हैं, टोडरमल जी के समय में भी कुछ लोग ऐसे होंगे जो ऐसी बातें करते होंगे। टोडरमल जी के समय में भी ऐसी चर्चाएं करने वाले लोग आसपास में समाज में होंगे, हो सकता है जयपुर जैन समाज में हो। और टोडरमल जी तो सब जगह जाते आते भी थे और उनका परिचय भी था, जानकारी में भी थे और बहुत सारे लोग। कितने ही जीव कहते हैं कि द्रव्यानुयोग में व्रत संयम आदि व्यवहार धर्म का हीनपना प्रकट किया है। लोग कहते हैं भाई अरे यार द्रव्यानुयोग में तो भाई साहब, द्रव्यानुयोग में तो हीनपना प्रकट किया। द्रव्यानुयोगी कहता है व्रतशील आदि में कुछ दम नहीं है। द्रव्यानुयोगी कहता है व्रतशील संयम आदि के अंदर धर्म नहीं है। द्रव्यानुयोगी ये कहता है व्रत में अटकना मत, शील संयम आदि के अंदर अटकना मत, पूजन पाठ व्रत उपवास आदि के अंदर चूक मत, वहीं वहीं अटक करके मत रह जाना। ये द्रव्यानुयोग कहता है। व्यवहार धर्म है और उस व्यवहार धर्म का हीनपना प्रकट करते हैं। और सम्यक दृष्टि के विषय भोगादिक को निर्जरा का कारण कहाँ है? कहाँ पे? द्रव्यानुयोग में। विनू भाई क्या कह रहे हैं देखिए आप, ये कह रहे हैं द्रव्यानुयोग में एक तो व्रतशील आदि का हीनपना प्रकट किया है, दूसरा विषय भोगादिक जो सम्यक दृष्टि के होते हैं उन्हें निर्जरा का कारण कहा है। तो दोनों ही तरफा अनर्थ दिखता है। एक तो व्रतशील संयम आदि नहीं लेने की बात कर रहे हैं और दूसरी तरफ ये बात कर रहे हैं कि भैया विषय भोग भोगो, सम्यक दृष्टि भी भोगता है, उसके निर्जरा होती है, दूसरी तरफ बात कह रहे हैं। इत्यादि कथन सुनकर जीव स्वच्छंद होकर पुण्य छोड़कर पाप में प्रवर्तेंगे, इसलिए इनका पढ़ना सुनना योग्य नहीं है। बोलो क्या करें भाई साहब, दोष लगाने वाला तो कहीं भी दोष लगाता है, कमियां देखने वाला तो कहीं भी कमियां देखता है, गलतियां निकालने वाला तो कहीं भी गलतियां निकालता है। क्या बोलिए क्या कह रहे हैं यहाँ? यहाँ तो कह रहे हैं द्रव्यानुयोग के संदर्भ में, भैया द्रव्यानुयोग पढ़ पढ़ करके जीव स्वच्छंद हो जाते हैं, द्रव्यानुयोग योग पढ़ करके जीव मिथ्यात्वी हो जाते हैं, द्रव्यानुयोग पढ़ करके जीव उलझ जाते हैं, द्रव्यानुयोग पढ़ करके जीव पाप करने लग जाते हैं, पुण्य को छोड़ देते हैं, मंदिर आना छोड़ देते हैं, द्रव्यानुयोग पढ़ करके शास्त्र स्वाध्याय छोड़ देते हैं। द्रव्यानुयोग ज़्यादा पढ़ने वाले लोग ऐसे दिखते हैं जो व्रतादिक नहीं करते हैं, उपवास आदिक नहीं करते हैं। अब ये बात तो ऐसी है, क्या करूं? प्रश्न उठाया है टोडरमल जी साहब ने, और इसलिए क्या कह दिया, इनका पढ़ना सुनना योग्य नहीं है। समाज में भी लोग इस तरह के मिलेंगे। अरे भाई साहब, आज क्यों, 400 साल पहले भी ये परिस्थिति थी। नाटक समय सार जिन्होंने लिखा है, ऐसे पंडित बनारसी दास जी अकबर के मित्रों में से हुआ करते थे। सम्राट अकबर उसके खास दोस्तों में नवरत्नों में से एक थे। वे समय सार पढ़कर, द्रव्यानुयोग अध्यात्म की बात पढ़कर स्वच्छंदी हो गए थे। द्रव्यानुयोग अध्यात्म की बात पढ़कर सुनकर निश्चयवासी हो गए थे लोग। अब ये क्या कह रहे हैं ये, बोले इनमें कोई धर्म तो है नहीं, इनमें कोई धर्म तो है नहीं। अब निश्चयवासी होकर के और अपने आप को धर्मात्मा समझने लग गए। देखिए, तो इसलिए ये कह रहे हैं, शिष्य का ऐसा कहना है कि भैया द्रव्यानुयोग पढ़ो सुनो मत, ये शिष्य का कहना है। तो उससे कहते हैं, मैं नहीं कह रहा हूं, मेरी हिम्मत नहीं है ये बात कहने की, टोडरमल जी कह रहे हैं, उससे कहते हैं, क्या कह रहे हो पंडित जी आप उससे? उससे कहते हैं जैसे गधा, उसको उसको गधा नहीं कह रहे हैं, उदाहरण दे रहे हैं, जैसे गधा मिश्री खाकर मर जाए तो मनुष्य तो मिश्री खाना नहीं छोड़ेंगे। कितना सुंदर उदाहरण यहाँ दे दिया है। कोई एकाध व्यक्ति समय सार पढ़ करके स्वच्छंदी हो जावे, दुनिया में कोई point zero one percent, point one percent व्यक्ति कदाचित द्रव्यानुयोग पढ़कर निश्चयवासी हो जावे, व्रतादिक छोड़ करके पाप में लग जावे, जिन मंदिर छोड़ करके पूजन पक्षाल प्रभावना के कार्य, इन सब कार्यों को छोड़कर विषय भोगों में लग जावे कोई एकाध मूर्ख व्यक्ति, तो समझदार व्यक्ति को तो स्वाध्याय करना नहीं छोड़ना चाहिए, समझदार व्यक्ति को तो अध्यात्म ग्रंथों के अभ्यास का त्याग नहीं करना चाहिए। बोलो, अब ये गधा मिश्री खाकर मर जाए, अब पता नहीं गधा मिश्री खाकर के मरता है या नहीं मरता है, टोडरमल जी ने कहीं सुनी होगी बात, टोडरमल जी ने कहीं देखा होगा, नहीं तो काल्पनिक बात होगी। अब जो भी है स्थिति, गधा है कोई मिश्री खा करके मर जाए और गधा मिश्री खाने से मर जाता है, तो बोलो नेमीचंद जी साहब अपने को मिश्री खाना छोड़ देना चाहिए कि नहीं? बोलो सुरेंद्र जी भाई साहब क्या करें, आगे से अपन लोग मिश्री नहीं खाएं, मिश्री खाना छोड़ देवें।
भैया ये तो समझदारी का काम नहीं है, है? जैसे गधा मिश्री खाकर मर जाए तो मनुष्य तो मिश्री खाना नहीं छोड़ेंगे, उसी प्रकार विपरीत बुद्धि अध्यात्म ग्रंथ सुनकर स्वच्छंद हो जाएं, उसी प्रकार विपरीत बुद्धि, इसका मतलब विपरीत बुद्धियों को गधे जैसा कह रहे हैं। क्या, क्या कहें पिताजी साहब, क्या बात कह रहे हैं बोलो? ये कौन से लोगों के लिए कह रहे हैं? ये ये जो लोग द्रव्यानुयोग पढ़ने का निषेध करते हैं उनके लिए कह रहे हैं। ऐसे कोई विपरीत बुद्धि, ऐसे कोई डेढ़ अकल वाले, ऐसे कोई डेढ़ होशियार हैं, ये कह रहे हैं कोई विपरीत बुद्धि अध्यात्म ग्रंथ सुनकर स्वच्छंद हो जाएं, हो जाएं यदि कदाचित, तो विवेकी तो अध्यात्म ग्रंथों का अभ्यास नहीं छोड़ेंगे। उदाहरण दिया है भैया, कोई बुरा नहीं मानना, किसी को गधा वधा कहने का अभिप्राय नहीं है, लेकिन सिर्फ इतना कहना चाह रहे हैं कि जिस तरह से कोई नादान, मंद बुद्धि, ना समझ व्यक्ति, नादान व्यक्ति, विपरीत बुद्धि, जिसकी दृष्टि में विपरीतता है, ऐसा कोई व्यक्ति स्वच्छंद हो जाए अध्यात्म ग्रंथ को सुनकर के, बोलो गुरुदेव का उपदेश चल रहा था और उपदेश सुनकर के सामने वाला व्यक्ति इतना स्वच्छंद हो गया, एक द्रव्य दूसरे द्रव्य का करता धरता तो है नहीं, तो कुछ भी खाओ पियो, कुछ भी करो, मजे करो यार, क्या है, मैं तो पर का करता धरता हूं नहीं। बोलो आत्मा तो कुछ खाता पीता ही नहीं है, आत्मा कुछ खाता नहीं है तो फिर क्या दिक्कत है? बोलो जब आत्मा कुछ खाता ही नहीं है तो फिर क्या फर्क पड़ रहा है, वेज नॉन वेज, जमीकंद और बिना जमीकंद, और दिन में और रात में, और पानी पिए और नहीं पिए, और इससे क्या लेना देना है, आत्मा तो कुछ खाता पीता है नहीं। ये शिष्य ऐसा कह रहा है भैया यदि कोई स्वच्छंद हो जावे तो विवेकी तो अध्यात्म ग्रंथ पढ़ना नहीं छोड़ेंगे, स्वच्छंदी नहीं बनना है। इतना करे कि जिसे स्वच्छंद होता जाने, इतना करे कि जिसे स्वच्छंद होता जाने, उसे जिस प्रकार वह स्वच्छंद न हो उस प्रकार उपदेश दे। क्या करें साहब बोलो? यदि यदि किसी को स्वच्छंदी होता जान रहे हैं कि भाई ये स्वच्छंदी हो गया है, समय सार पढ़ करके स्वच्छंदी हो गया है, क्या समय सार पढ़ करके स्वच्छंदी हो गया, नियम सार पढ़ करके स्वच्छंदी हो गया, द्रव्यानुयोग पढ़ करके यदि ये कोई जीव स्वच्छंदी हो गया तो फिर क्या करें? क्या? देखो क्या कह रहे हैं, शायद क्या लिखा मैं अभी निकल गया वाक्य, शिखर जी में किसी की डेथ हो जाए तो कोई समझदार शिखर जी जाना थोड़ी ना छोड़ेंगे।
उपदेश जाना तो बंद नहीं करेंगे।
मतलब शिखर जी पहाड़ पर चढ़ते समय यदि किसी का मरण हो गया तो इसका मतलब क्या कोई व्यक्ति शिखर, अब सारे समझदार लोगों को शिखर जी जाना छोड़ देना चाहिए। अरे नहीं नहीं भाई साहब, वो तो पहले एक व्यक्ति गया था और वो मर गया था पहाड़ पर चढ़ते समय।
ये सड़क पे को चलता वहाँ।
रोड पर चलते समय यदि किसी का एक्सीडेंट हो जाए तो समझदार व्यक्ति रोड पर चलना छोड़ देंगे ना। क्या क्या कहें? बिजली का प्रयोग करते समय, इलेक्ट्रिसिटी का प्रयोग करते समय यदि करंट का झटका लग गया किसी व्यक्ति के, तो दुनिया का हर व्यक्ति अब बिजली का प्रयोग करना बंद कर देगा ना समझदार व्यक्ति। अरे भैया वही मर गया, अपन तो सावधान रहो। रोड पर किसी का एक्सीडेंट हो गया, गाड़ी चलाते समय दुर्घटना हो गई, तो फिर अब तो आप गाड़ी नहीं चलाएंगे ना। भैया समझदारी रखना ही एकमात्र उपाय है, उसको छोड़ करके भागना तो उपाय है नहीं। ये कह रहे हैं अध्यात्म ग्रंथ, देखो आगे पढ़ते हैं, इतना करे, इतना करे, तीसरी लाइन, इतना करे कि जिसे स्वच्छंद होता जाने। आपको पता लग गया कि यार ये बहुत गलत तरीके से गाड़ी चलाता है, इसकी दुर्घटना होने की संभावनाएं हैं, तो फिर क्या करें, जिस प्रकार से उसका एक्सीडेंट नहीं हो उस तरह की बात उसको बतलाओ। किसी व्यक्ति के झटका लग गया मान लो बिजली का प्रयोग करते समय, और उसने कहा कि मैं तो आज के बाद कभी बिजली को छूऊंगा नहीं, आज के बाद कभी प्लग लगाऊंगा नहीं, तो फिर उसे क्या करें? क्या कहते हैं, भैया तू अच्छे से कर, देख ऐसा कर, देख आगे से गीले हाथ हो तो हाथ पहुंच करके बिजली के स्विच को दबाना, क्या प्लग लगाते समय ध्यान रखना कि गीले हाथ नहीं हो, ऐसा नहीं हो, सावधानी हो, उपयोग ध्यान से लगाना, सावधानी रखना, कितनी सावधानी की बात कहते हैं। इसी तरह से ज्ञानचंद जी बाबू जी क्या कह रहे हैं, देखिए ये कह रहे हैं यदि किसी को स्वच्छंद होता जाने तो उसे जिस प्रकार वह स्वच्छंद न हो उस प्रकार उपदेश देना चाहिए। क्या? तथा अध्यात्म ग्रंथों में भी स्वच्छंद होने का जहां तहां निषेध करते हैं। ऐसा नहीं है कि समय स्वार में स्वच्छंद होने की बात हो, ऐसा नहीं है अध्यात्म ग्रंथों में, द्रव्यानुयोग के ग्रंथों में स्वच्छंद होने का पोषण किया गया हो, वहां भी मूल ग्रंथों में निषेध ही करते हैं। भैया इन बातों को सुन करके स्वच्छंदी मत हो जाना, इन बातों को सुन करके व्यवहाराभासी निश्चयाभासी मत हो जाना, इन बातों को सुन करके तुम बाह्य क्रियाओं से विमुख मत हो जाना। ये बात कहते हैं, या जहां तहां अध्यात्म ग्रंथों में भी निषेध करते हैं, खूब निषेध किया है इनका। इसलिए जो भली भांति उनको सुने वह तो स्वच्छंद होता नहीं है। ढंग से सुनो, क्या बोलो सुनील जी सर्राफ साहब, ये कह रहे हैं भली भांति सुने उसे, वो तो स्वच्छंद होता नहीं है, परंतु एक बात सुनकर अपने अभिप्राय से ही कोई स्वच्छंद हो तो ग्रंथ का तो दोष है नहीं, वह जीव ही का दोष है। और इसका मतलब ये फरमान तो नहीं निकाला जा सकता है कि नहीं नहीं भैया गृहस्थों के पढ़ने योग्य नहीं है, नहीं नहीं भैया तुम गृहस्थ लोग हो, तुम अध्यात्म मत पढ़ो। अरे भैया टोडरमल जी एक एक बात का समाधान करेंगे अभी, अभी आज भी चलेगा ये प्रकरण और कल भी चलेगा ये प्रकरण। द्रव्यानुयोग के दोष कल्पना का निराकरण महत्वपूर्ण प्रकरण है, एक दिन में पूरा नहीं करेंगे। पेज भी थोड़ा सा विस्तार से लिखा है पंडित जी ने, दो पेज में चर्चा की है। कल तक तो कम से कम पढ़ेंगे ही, कल तक तो चर्चा करेंगे ही। आपके चित्त में जो जो प्रश्न उठते हुए दिखाई देंगे, अरे टोडरमल जी खुद प्रश्न उठाएंगे और उसका समाधान करेंगे। द्रव्यानुयोग में तो अध्यात्म की चर्चाएं हैं क्या, और वो अध्यात्म इस जीव का डायरेक्ट भला करने वाला है, अध्यात्म इस जीव का हित करने वाला है, अध्यात्म से ही इस जीव का प्रयोजन सिद्ध होता है। द्रव्यानुयोग इस जीव के लिए डायरेक्ट कार्यकारी है। तुम द्रव्यानुयोग ही छोड़ दोगे, इसका मतलब ये हुआ असली चीज छोड़ दी आपने। क्या आपने यदि द्रव्यानुयोग ही छोड़ दिया तो सब कुछ छूट गया, फिर क्या है, फिर बचा क्या, बतलाइए। क्या कोई मूर्ख व्यक्ति ऐसा करता है कि मूंगफली छीलकर अंदर की गुली को तो फेंक देता है और ऊपर के छिलके को खाए, तो वो तो मूर्ख ही व्यक्ति कहलाएगा ना। क्या होता है क्या दुनिया में कोई व्यक्ति ऐसा? अरे भैया उसने क्या हुआ, एक बार किसी व्यक्ति को आम खाते हुए देखा और उसने ये देखा कि ऊपर ऊपर का खा जाते हैं और नीचे की गुठली फेंक देते हैं, अंदर जो निकलती है। उसने फिर एक बार किसी व्यक्ति को बेर खाते हुए देखा, बोर होते हैं बेर, वो बेर खाते हुए देखा तो ऊपर ऊपर का माल खा जाते हैं और अंदर जो उसमें गुठली होती है वो फेंक देते हैं। ऐसे उसने दो तीन चीज़ों को देखा तो उसे ऐसा लगा कि ये मूंगफली खाने के लिए कह रहे हैं, तो एक काम करो, इसके अंदर जो गुठली निकल रही है मूंगफली में, क्या ग्राउंड नट, अब वो उसमें जो निकली वो अंदर की चीज़ फेंक दी और ऊपर का छिलका छिलका खाए, तो आप क्या कहेंगे, मूर्ख है यार, तुझमें अकल नहीं है, क्या काम कर रहा है, ये कैसी बात कर रहा है। इसी तरह से जिसने अध्यात्म तो छोड़ दिया, जिसने आत्मा तो छोड़ दिया, जिसने आत्मश्रद्धान की बात तो की नहीं, जिसने आत्मा के अवलंबन लेने की चर्चा तो की नहीं, और शरीर शरीर रूपी छिलका है ये, ये शरीर छिलका है क्या, ये जो शरीर है ये मूंगफली के छिलके की तरह है। जिस तरह से छिलके के भीतर रहने वाली मूंगफली की गुली वो असली माल है, उसी तरह से शरीर रूपी छिलके के भीतर बैठा हुआ जो आत्मा है, असली माल तो वो है भैया।
माल तो आत्मा है क्या। अब माल को छोड़ करके छिलके छिलके को संभाले, शरीर से क्या हो रहा है, मैं कैसे उठ रहा हूं, मैं कैसे चल रहा हूं, मैं कैसे बोल रहा हूं, मैं क्या खा रहा हूं, क्या पी रहा हूं, क्या क्या कैसे कैसे किया जा रहा है। तो भैया इसका मतलब तो ये हो गया कि आप शरीर शरीर के अंदर उलझ करके रह गए हो, आप छिलके छिलके में उलझ करके रह गए हो। बोलो क्या करें? तो छिलके को छोड़ो और माल को देखो, असली माल तो अंदर है क्या। यह बात अलग है कि जहाँ माल अच्छा होता है वहाँ पैकिंग भी बहुत अच्छी होती है। जिनका अंतरंग श्रद्धान दृढ़ होता है उनका बाह्य आचरण भी उत्कृष्ट होता है, लेकिन बाह्य आचरण में अटक करके मत रह जाना। क्या देखिए क्या कह रहे हैं यहाँ, बात कितनी सुंदर लिख रहे हैं पंडित जी साहब। जहां तहां निषेध किया है, अध्यात्म ग्रंथों में भी स्वच्छंद होने का निषेध किया है, इसलिए जो भली भांति उसको सुनेगा वो तो स्वच्छंद होता नहीं है। परंतु एक बात सुनकर अपने ही अभिप्राय से, एक वाक्य सुना, एक बात सुन ली, एक बात सुनकर, एक बात सुनकर अपने अभिप्राय से कोई स्वच्छंद हो तो ग्रंथ का तो दोष है नहीं, उस जीव ही का दोष है। अरे वक्ता के माध्यम से एक प्रवचन में नाना प्रकार की बातें कही जाती है, उनमें से कोई मूर्ख व्यक्ति किसी एक बात को पकड़कर पूरे ही प्रवचन, विद्वान, व्यक्तित्व, ग्रंथ, जिनवाणी सबका निषेध करे तो वो तो मूर्ख है भैया, इसमें वक्ता का तो दोष है नहीं। जिनवाणी में तो वक्तुर अभिप्राय नए कहाँ है, वक्ता के अभिप्राय का नाम नए है। अब वक्ता ने जिस अभिप्राय से बात कही है, शास्त्रकर्ता ने जिनवाणी में वीतरागी संतों ने जिस अभिप्राय से बात कही है, उस अभिप्राय को न समझकर अपने पूर्वाग्रह से, अपने हटाग्रह से सिर्फ जिनवाणी में कहे गए एक बात को पकड़कर, सिर्फ एक एंगल को पकड़कर, नहीं भाई साहब जिन इस, इस शास्त्र के अंदर एक वाक्य ऐसा कैसे लिख दिया, इन्होंने एक वाक्य ऐसा कैसे कह दिया, इनके द्वारा कही गई एक बात हमारे को जच नहीं रही है, है तो आगम सहित, लेकिन फिर भी ये बात सच्ची नहीं। अरे गजब हो गया भाई साहब, एकांतवादी हो जाएगा। जिनवाणी को बहुत ब्रॉड माइंडेड होकर के पढ़ा जाता है भाई साहब, नैरो करके मत पढ़िए। जो बातें जितनी गहराई से कही गई है, क्योंकि वीतरागी संत हैं ये, छठे सातवें गुणस्थानवर्ती हैं, भावलिंगी संत हैं, करके लिखते हैं, इन नहीं है गड़बड़ी जिनवाणी में नहीं है, गड़बड़ी समझने में।
क्या शास्त्र में गड़बड़ नहीं है, हमारी समझ में गड़बड़ है। जिनवाणी में गड़बड़ नहीं है, हमारे समझने में गड़बड़ है। और हमें क्या करना है, हमें जिनवाणी में नहीं सुधारना है, हमें वक्ता को नहीं सुधारना है, हमें विद्वान को नहीं सुधारना है, हमें किसी व्यक्ति को नहीं सुधारना है, बल्कि यदि कोई ज्ञानी विद्वान, ज्ञानी वक्ता, ज्ञानी आचार्य, ज्ञानी संत, वीतरागी संत, ज्ञानी विद्वान टोडरमल जी सरीखे जो बात कह रहे हैं, उस बात को उनके अभिप्राय अनुसार समझना है। क्या उल्लास भाई, टोडरमल जी के एक वाक्य को पढ़ करके टोडरमल जी का निश्चयवासी वाला यदि प्रकरण पढ़ेगा तो ये जीव व्यवहारवासी हो जाएगा। यदि ये जीव व्यवहारवासी वाला प्रकरण पढ़ेगा तो ये जीव निश्चयवासी हो जाएगा। क्या करो बोलो? एक एक वाक्य को पढ़ करके अटक रहा है ये मूर्ख, इसको इसको इतनी समझ में नहीं आ रही है। क्या भरत भाई क्या कह रहे हैं ये बात बोलो? टोडरमल जी के वाक्यों के अंदर क्या आपको बैलेंस नहीं दिखता है? आप देखिए, यदि कल तक का कोई प्रकरण टोडरमल जी का पढ़ करके चला जाए क्या, तो चरणानुयोग का पक्षपाती हो जाएगा। बोलो, कल जो प्रकरण चला था यहां स्वाध्याय में, यदि वो टोडरमल जी द्वारा लिखी गई बातों को पढ़कर सिर्फ उतनी ही बातों को लेकर यदि कोई व्यक्ति चलता बना और दूसरे दिन आया नहीं, तो फिर वो चरणानुयोग का आग्रही नहीं हो जाएगा क्या? कमल जी बोरा साहब बतलाइए, वो तो चरणानुयोग का पक्षपाती हो जाएगा ना। वो तो एक, अरे भाई साहब चरणानुयोग बहुत जरूरी है, अरे भाई साहब चरणानुयोग बहुत जरूरी है, बस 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 आप तो चरणानुयोग का पालन करो। और पंडित जी ने भी कही थी, पंडित जी ने भी कही थी कि जिनका बाह्य आचरण होता है वे पहले से पांचवें में चले जाते हैं, पंडित जी ने भी कही थी पहले से सातवें में चले जाते हैं, तो मैं तो आज कपड़े उतार देता। अरे भाई ऐसा नहीं है, इस गलत फहमी में मत रहना। पहले सम्यक दर्शन है, बाद में पंचम गुणस्थान है। पहले सम्यक दर्शन है, बाद में सातवां गुणस्थान है। पहले श्रद्धान निर्मल करना, उसके बाद में व्रतादिक की चर्चा करना, ये द्रव्यानुयोग का कथन है। इस दृढ़ता से बात करने वाले हैं आज आपके बीच में। श्रद्धान पहले है, बिना सम्यक दर्शन के व्रतादिक की सोचना मत, बिना सम्यक दर्शन के चारित्र अंगीकार की मत सोचना। समझ में आ रही है बात? पहले श्रद्धान निर्मल करना, पहले सम्यक दर्शन लेना, पहले अभिप्राय बदलना। बोलो, अब अब, अब बात आज दूसरी हो गई, गजब हो गया भाई साहब। कल तो आप कुछ कह रहे थे और आज कुछ कह रहे थे, पंडित जी हमें तो भरोसा ही नहीं हो रहा, आप कल पंडित जी हो। अरे भाई क्या करें, तो जिनवाणी है, अपेक्षा नहीं समझोगे तो झगड़ते रहोगे और क्या करोगे, सर फोड़ते रहोगे एक दूसरे का। विनीत जी भाई साहब क्या करें बोलो?
स्यादवाद है यहाँ, अपेक्षाएं हैं भाई साहब। जिनवाणी जो बात कह रही है उसे जिनवाणी की अपेक्षा से समझ लो, और क्या करना है। जिनवाणी थोड़ी ना, नहीं नहीं टोडरमल जी साहब आपने तो चरणानुयोग वाली बातें तो गलत लिख दी, आपको तो अकेला द्रव्यानुयोग लिखना चाहिए था। कि ठीक है ठीक है, तो तेरे पास में रख अपनी डेढ़ अकल, मत समझा। क्या हम स्यादवादी हैं, हम अनेकांतवादी हैं, आगम के चारों अनुयोग महत्वपूर्ण है, एक का भी अपलो अपलो अपलाप नहीं किया जा सकता है, है ना, निषेध नहीं किया जा सकता है, ये समझना। देखिए जरा क्या कह रहे हैं, ग्रंथ का तो दोष है नहीं भैया, उस जीव का ही दोष है। क्या क्या बताएं आपको, शास्त्र की क्या गलती है, समझने वाले की गलती है। इसीलिए पूरे दुनिया भर में, सारे जिनागम में, पूरे द्वादशांग में ही वाणी में, धवलादि ग्रंथों में, नयचक्रादि ग्रंथों में, माइल धवल आचार्य देव ने, वीरसेन स्वामी ने, सब जगह पर उन्होंने ये लिखा, भैया सुनो सुनो सुनो, वक्तुर अभिप्रायो नय है, ज्ञातुर अभिप्रायो नय है, श्रोतुर अभिप्रायो नय है, कहीं नहीं लिखा। श्रोता के अभिप्राय का नाम नय नहीं है, वक्ता जो कहना चाहता है उसे समझो। क्या वक्ता जो कहना चाहता है, ज्ञानी जो कहना चाह रहा है, ज्ञातुर अभिप्रायो नय है, ये कहा है। ज्ञाता के अभिप्राय को नय कहते हैं, वक्ता के अभिप्राय को नय कहते हैं। कुंद कुंदाचार्य देव जिस अभिप्राय से लिखना चाहते हैं उस अपेक्षा से समझने का नाम नय है। अमृत चंद्राचार्य देव ने जिस अपेक्षा से समझाया है उस अपेक्षा से समझने का नाम नय है। नहीं साहब, मैं तो ये समझ रहा हूं कि अमृत चंद्राचार्य ने पुरुषार्थ सिद्धि उपाय लिख करके गलती की है, मैं तो ये समझ रहा हूं। तो तू समझ रहा है तो तू अज्ञानी है भाई। क्या मैं तो ये समझ रहा हूं समय सार में जो स्टाइल उन्होंने अपनाई थी अमृत चंद्राचार्य देव ने, शायद वो पुरुषार्थ सिद्धि उपाय उन्होंने पहले लिखा होगा, वो उनकी भूल रह गई होगी, गलती रह गई होगी, मुझे ऐसा लगता है। इस तरह की बातें करते करेंगे लोग, नादान मूर्ख लोग। भैया जब चरणानुयोग लिख रहे होंगे, जब चरणानुयोग की व्याख्या कर रहे होंगे, तो वही अमृत चंद्राचार्य दृढ़ता से निषेध करेंगे। मुझे तो बार बार में विकल्प आता है, पुरुषार्थ सिद्धि उपाय अभी हमने पूरा चलाया है, बार बार विकल्प आता है अमृत चंद्राचार्य को देख करके, जो उन्होंने दो तीन श्लोक लिख दिए मांस भक्षण के निषेध के लिए, और इस तरह से बातें लिख दी उन्होंने मांस भक्षण के निषेध के लिए। यार इतना ही कह देते कि मांस मत खाओ, फिर वे कहते हैं नहीं नहीं, मांस यदि किसी जीव को मार करके खाया हो तो भी निषेध है। बोले मांस यदि कच्चा खाया हो तो भी उसमें त्रस जीव उत्पन्न हो रहे हैं। फिर कह रहे हैं मांस यदि पका करके खाया हो तो भी त्रस जीवों का घात हो रहा है। बोले मांस यदि पकता हुआ हो तो भी उसमें त्रस जीव उत्पन्न हो रहे हैं। महाराज क्या कर रहे हो आप, एक ही बात को चार चार तरह से घुमा फिरा करके कह रहे हो मांस भक्षण के निषेध के लिए। आप देखो तो सही, हम लोग सब जैन हैं, आप हमारे को इस तरह की बातें कह रहे हो। अमृत चंद्र स्वामी आपको क्या हो गया है, क्या लगेगा आपको? लगता है यार ये अमृत चंद्राचार्य जैसे, वो एक द्रव्य दूसरे द्रव्य का कर्ता धर्ता नहीं है, ये नहीं जानते थे।
उन्हें ये नहीं पता था कि खाना पीना होता ही नहीं है, आत्मा तो खाता ही नहीं है, आत्मा तो भगवान है, आत्मा तो त्रिकाली ध्रुव है, आत्मा तो अनादि अनंत है, ध्रुव है, परम पारणामिक भाव स्वरूप है। ये अमृतचंद्राचार्य नहीं जानते थे, उसके बावजूद कह रहे हैं ये ये मत खाओ, ये मत करो। अरे आलू की चर्चा करने लगे तो क्या विस्तार किया उन्होंने, हैं? स्कंद बतलाया, फिर अंडर, आवास, पुलवी, और फिर उसमें एक निगोद शरीर में एते जीव प्रमाण, तीन काल के सिद्ध सब एक अंश प्रमाण। क्या क्या वर्णन कर रहे हो भाई साहब। रात्रि भोजन का किस दृढ़ता से उन्होंने निषेध किया। मुझे तो ऐसे लगता है कि भाई साहब ये कहीं चूक गए थे क्या अमृतचंद्राचार्य? भैया जहां जहां जे जे योग्य छे क्या तहां समझ ते, जहां जहां जो बात योग्य है वहां उस बात को उस रीति से समझना चाहिए। देखिए, तथा यदि झूठे दोष की कल्पना करके, अब देखो टोडरमल जी साहब क्या कह रहे हैं, झूठे दोष की कल्पना करके अध्यात्म शास्त्रों के पढ़ने सुनने का निषेध करे। कोई व्यक्ति अध्यात्म मत पढ़ो, अध्यात्म मत पढ़ो, अरे भाई साहब अध्यात्म पढ़ करके तुम स्वच्छंद हो जाओगे, अध्यात्म की बातें मत पढ़ो, झूठे झूठी कल्पना करके, काल्पनिक बातें करके, धर्मचंद जी साहब धार्मिक काल्पनिक बातें करके अध्यात्म शास्त्रों को पढ़ने सुनने का निषेध करे यदि कोई, तो मोक्ष मार्ग का मूल उपदेश तो वहां है, उसका निषेध करने से तो मोक्ष मार्ग का निषेध होता है। लो क्या करो, मूल उपदेश तो द्रव्यानुयोग में मिलेगा, असली माल तो द्रव्यानुयोग में मिलेगा, असली मजा तो द्रव्यानुयोग की चर्चाओं में आएगा, आत्म तत्व की चर्चाओं में वेद विज्ञान करते हुए अपने ज्ञायक प्रभु परमात्मा तक पहुंचने में जो आनंद है, उसकी चर्चा मात्र में जो आनंद है, वो क्या जाने साधारण व्यक्ति। व्रत उपवास में अटके हुए लोग जिन्होंने आत्मा की चर्चा कभी सुनी नहीं है, जिन्हें आत्म तत्व की महिमा कभी आई नहीं है, वे क्या जाने भाई साहब आत्मा क्या है, उन्हें क्या पता कि आत्मा का अतीन्द्रिय आनंद क्या होता है। क्या बोलिए, आपको मालूम ही नहीं है। मामा क्या कह रहे हैं बोलो, सारे दुनिया भर में पूरे समाज में देखना जरा, घूमते हैं आप तो सब जगह पर, सब जगह जाते हैं, कितने लोग आत्मा को जानना चाहते हैं, कितने लोग आत्मा को समझना चाहते हैं, कितने लोगों को आत्मा की महिमा आती है। क्या देह के पीछे पड़ा रे, कब तक संग रहे, कब तक संग रहे। क्या सुनना, ध्यान देना क्या कह रहे हैं, शब्दों की तरफ ध्यान देना। देह के पीछे पड़ा रे, क्या शरीर शरीर के पीछे पड़ा है ना, देह के पीछे पड़ा रे, कब तक संग रहे, कब तक संग रहे, मिट्टी में आखिर मिलेगी, विपत्ति अब क्यों सहे, विपत्ति अब क्यों सहे। आत्मा की, आत्मा की महिमा सुनकर दंग रह गया। ढलता सूरज संध्या समय का मानव से कह गया। कितना सुंदर कह दिया। आत्मा की महिमा सुनकर दंग रह गया। आत्मा की महिमा सुनकर के भैया, ये आत्म तत्व के अवलंबन से ये जीव परमात्मा बन जाता है। अपने आप को देखने वाले जीव भगवान बन जाते हैं। अपने आप को देखने वाले जीव दुखी नहीं होते हैं। अपने आप को देखने वाले जीव केवल ज्ञानी हो जाते हैं, अनंत सुखी हो जाते हैं। भैया सबको तो देखा, अपने आप को नहीं देखा। देखो जरा अपने आप को, मैं कौन हूँ, देखो जरा अपने आप को। आत्मा की महिमा सुन कर दंग रह गया। ढलता सूरज संध्या समय का मानव से कह गया। ये कह रहे हैं यहाँ झूठे दोष की कल्पना करके यदि तुम इसका निषेध करेंगे, अध्यात्म के अंदर है मूल बात, तो ऊपर ऊपर लौटने से कुछ नहीं होगा। क्या है? नीचे डुबकी लगाओ जरा, गहरे पानी पेट, क्या गहराई में उतरिए जरा, थोड़ी थोड़ी सी डुबकी लगाइए, अंदर स्वभाव की तरफ डुबकी लगाइए, अंदर भीतर में। क्या क्या कहें, देखिए उनका निषेध करने से तो मोक्ष मार्ग का निषेध हो जाएगा भैया। अध्यात्म के निषेध में अकेले अध्यात्म का निषेध नहीं है, द्रव्यानुयोग के निषेध में अकेले द्रव्यानुयोग का निषेध नहीं है, द्रव्यानुयोग के निषेध में मोक्ष मार्ग का निषेध है, मुक्ति का निषेध है भाई साहब, मोक्ष मार्ग का निषेध हो जाएगा। जैसे मेघ वर्षा होने पर बहुत से जीवों का कल्याण होता है बरसात होने से। बरसात तो अच्छा है भैया, खूब बरसात होनी चाहिए, हैं, खेत खलियान अच्छे होते हैं, बाग बगीचे अच्छे होते हैं, फसलें लहरती हैं, पानी मिलता है, हैं, जगह जगह पर पानी होता है, सूखा नहीं रहता है, और पानी का उपयोग तो है ही लाभकारी। तो सब जगह पर नदी, तालाब, सरोवर कितना अच्छा है, बरसात खूब होनी चाहिए। और किसी को उल्टा नुकसान हो तो उसकी मुख्यता करके मेघ का तो निषेध नहीं करना।
बोलो क्या करें? नुकसान भी होता है क्या किसी को? यहाँ हो जाता है किसी किसी को। दो तीन दिन से बरसात रोजाना हो रही थी तो धोबी ये प्रार्थना करने लगा, यार मेरे तो कपड़े नहीं सूख रहे हैं, मेरे तो कुर्तों में कलप नहीं लग रही है, अच्छी धूप नहीं निकल रही है, यार ये बरसात नहीं होनी चाहिए भाई साहब, बरसात होती है तो हमारा सारा बिजनेस चौपट हो जाता है, तो क्या करें, बरसात नहीं होने देवें। अरे भैया तुम दो पाँच, दो परसेंट, एक परसेंट लोग इस दुनिया में एक परसेंट भी नहीं होंगे, कुम्हार लोग, धोबी लोग कितने से होंगे? आप एक आध परसेंट लोगों के लिए निन्यानवे परसेंट लोगों के होने वाले लाभ का निषेध नहीं किया जा सकता है। इसी तरह से अध्यात्म ग्रंथ से तो सर्व जगत के जीवों का भला होता है, लेकिन कोई एकाध व्यक्ति कोई यदि स्वच्छंद हो जावे तो अध्यात्म ग्रंथों का निषेध तो नहीं किया जाता है। क्या देखो क्या कह रहे हैं, जिन खोजा तिन पाइया गहरे पानी पेट। जिन्होंने खोजा उन्होंने प्राप्त कर लिया है गहराई में उतर करके। और पता है आगे की लाइन क्या है? मैं भोली डूबत डरी रही किनारे बैठ। क्या? अरे नहीं नहीं डूब जाएंगे, अरे नहीं नहीं डूब जाएंगे। अरे भाई साहब क्या कहें, क्या कहें, कहाँ डूब जाएंगे। टोडरमल जी साहब कह रहे हैं मेघ वर्षा होने पर बहुत से जीवों का कल्याण होता है, किसी को उल्टा नुकसान हो तो उसकी मुख्यता करके मेघ का तो निषेध नहीं करना। उसी प्रकार सभा में, सभा में, सभा में, प्रवचन सभा में, आयोजनों में, शिविरों में, पंचकल्याणक प्रतिष्ठा महोत्सवों में अध्यात्म उपदेश होने पर बहुत से जीवों को मोक्ष मार्ग की प्राप्ति होती है। अध्यात्म का उपदेश दो, आध्यात्मिक बातें करो, थोड़ी सूक्ष्मता में जाकर के बात करो, परंतु कोई उल्टा पाप में प्रवर्ते तो उसकी मुख्यता करके अध्यात्म का तो निषेध नहीं करना। और यार ये देखो ये बेचारा इसको नुकसान हो गया तो क्या करें, क्या करें बोलो। दादा हैं हमारे छोटे दादा डॉक्टर बारेल साहब, कई प्रसंगों में इतना हमारे को इतना सिखाते हैं, बहुत कुछ सीखा है जीवन में उनसे, इतना कुछ सीखा है। क्या माने वो कहते हैं, कई बार ऐसा होता था, हमारा वीतराग विज्ञान निकलता है, है और किसी व्यक्ति ने कोई ऑब्जेक्शन करके एक पोस्ट कार्ड भेज दिया। पुरानी बात कह रहा हूँ, बीस साल पच्चीस साल पुरानी, कई बातें, कई बार उनकी ऐसी बातें याद आती। वो कहते हैं सुनो सुनो, हमने, हमने जा करके दिखाया था, दादा ये पोस्ट कार्ड आया है और ये कह रहे हैं कि ये तो, ये तो ठीक नहीं है अपन ने ऐसा। तो दादा कहते हैं कितने लोगों में से कितने लोगों को भेजा है अपन ने, अंक कितने डिस्पैच हुए हैं अपने? सात हजार। सात हजार में से आपके पास में पोस्ट कार्ड कितने आए?
सात आए क्या? मैंने कहा सात भी नहीं आए। तो बोले हजारों में से किसी एकाध व्यक्ति ने ऑब्जेक्शन कर दिया और तुम एक व्यक्ति के ऑब्जेक्शन को देख करके प्रभावित हो जाते हो। हजारों लोग लाभ ले रहे हैं ना। एक एक व्यक्ति यदि किसी को उल्टा अकार्यकारी हो गया तो उससे क्या करें? अच्छा, आज की पोजीशन बतलाता हूं कोरोना की देश की स्थिति के संदर्भ में। वैक्सीन लगने से मान लीजिए हजारों लोगों को लाभ हो रहा हो, पता नहीं क्या हो रहा है, मुझे नहीं पता, मैं तो सिर्फ एक एग्जाम्पल मात्र समझना, उदाहरण मात्र समझना, मैंने उसका समर्थन कर रहा हूं, नहीं मैं उसका विरोध कर रहा हूं। जो जिसको जैसा हो वैसा अपने बुद्धि विवेक अनुसार काम करें। मैं तो सिर्फ उदाहरण से समझाने की चेष्टा कर रहा हूं। जिस प्रक्रिया के माध्यम से, जिस प्रोसेस के माध्यम से हजारों लोगों को लाभ हो रहा हो, लाखों लोगों को लाभ हो रहा हो, और किसी एकाध व्यक्ति को वो दवाई रिएक्शन कर जाए तो क्या करें? बोलो बोलो क्या करें? गवर्नमेंट को बंद कर देनी चाहिए। अरे एक व्यक्ति मर गया भाई साहब, एक व्यक्ति मर गया, अरे एक व्यक्ति मर गया लेकिन लाखों लोगों की जान बच गई, वो क्यों नहीं देख रहे हो आप?
नहीं मरेंगे मरेंगे भाई।
क्या करें बोलो, क्या करें? करते हैं भाई साहब, क्या नाम है, जितेंद्र जी भाई साहब, जिसको नहीं जच रहा है वो करो, जिसको जो जचे, जिसको जो जचता हो वो करो, उसमें क्या फर्क पड़ता है। हम एक आध व्यक्ति के लिए तो अपनी धारा चेंज नहीं कर सकते हैं। हजारों लोगों को यदि अध्यात्म से लाभ होता हो, क्या हजारों लोगों को लाभ होता है, ये पंडित जी साहब लिख रहे हैं यहां पर, तो क्या करें बोलो? उसका तो अध्यात्म उपदेश से तो बहुत लोगों को मोक्ष मार्ग की प्राप्ति होती है भैया, बहुत लोगों को। एक व्यक्ति विरोध कर रहा है भाई साहब, एक व्यक्ति विरोध कर रहा है भाई साहब, अरे करने दो ना, एक आदमी विरोध कर रहा है तो तुम क्या कर रहे हो बोलो, क्या करें? कि नहीं नहीं साहब नुकसान हो गया भाई साहब, वो व्यक्ति मर गया भाई साहब, वो व्यक्ति मर गया, तो एक मर गया तो क्या करें, बाकी सब तो लाभ ले रहे हैं। टोडरमल जी क्या लिख रहे हैं? सभा में अध्यात्म उपदेश होने पर, सभा में अच्छी बात, उपयोगी बातें कही जाने पर बहुत से जीवों को मोक्ष मार्ग की प्राप्ति होती है। क्या बोलो, क्या करें? दादा ने तो बहुत सहा है, अरे गुरुदेव ने कम सहा है क्या? टोडरमल जी ने कम सहा है क्या? टोडरमल जी ने तो अपने प्राण दे दिए भाई साहब, सत्य से समझौता नहीं किया। क्या क्या करें बोलो? टोडरमल टोडरमल जी ने सत्य बात कहने का टोडरमल जी का विरोध नहीं किया होगा सामने से लोगों ने, एक आध व्यक्ति ने आकर के टोका नहीं होगा टोडरमल जी को, अरे यार पंडित जी यार आप ऐसी बात मत करा करो यार, उनको बुरा लग रहा है, तो लग रहा हो तो लग रहा हो भैया, क्या करें। टोडरमल जी का उदाहरण मैं आपको फिर बतलाऊं, इसी मोक्ष मार्ग प्रकाशक ग्रंथ में पांचवा अध्याय अपन ने पढ़ा नहीं था, पांचवें अध्याय के अंदर उन्होंने एक बहुत सुंदर प्रकरण दिया और वहां उन्होंने एक उदाहरण देकर के चर्चा की है उस पांचवें अध्याय में। मैं आपको निकाल करके अभी अभिनंदन जी भाई साहब होते ना अपने, तो एक सेकंड के अंदर बतला देते। अब मुझे वो निकालना पड़ेगा, वो निकाल भी सकता हूँ, मिनट दो मिनट लग भी जाएंगे उसको निकालने में, है ना। लेकिन टोडरमल जी साहब ने एक ऐसा गजब का उदाहरण दिया, ऐसा कहा कि भैया सुनो, तीन उदाहरण दिए उन्होंने। जैसे कुशील व्यभिचार की निंदा करे क्या और वैश्या को बुरा लगे, तो कुशील की निंदा करना तो नहीं छोड़ेंगे विद्वान लोग। शराब का निषेध करे, दूसरा एग्जाम्पल दिया, शराब का निषेध करे और कलाल को बुरा लगे तो क्या करें भाई साहब हम? अरे यार तुम हमारे बिजनेस पे लात मार रहे हो भाई साहब, क्या तुम हमारे बिजनेस पे लात मार रहे हो? अरे कौन लात मार रहा है, शराब पीना अच्छा नहीं है, हम तो ये बात कह रहे हैं, क्या शराब पीना योग्य नहीं है। टोडरमल जी ने उदाहरण दिया, दूसरा उदाहरण। इसी तरह से तीसरा उदाहरण दिया, व्यसनादिक कहे कि पाप का निषेध करें अपन, चोरी का निषेध करें और चोर को बुरा लगे तो भैया हम क्या करें? समझदार व्यक्ति तो सत्य उपदेश देने का निषेध करेगा नहीं। ये पंडित जी साहब का उदाहरण है, तीन उदाहरण दिए पांचवें अध्याय में, 138 नंबर पेज देखो। धन्यवाद आपको।
माफी मांग ले।
क्या 138 नंबर पेज निकालो जरा, 138 नंबर पेज, तीन उदाहरण दे दिए हैं, सामने से कह रहे हैं सभा में, देखो जरा, बीच, बिल्कुल बीच में लाइन है, जैसे मदिरा की निंदा करने से, पांचवें अधिकार में है, सुनना जरा, 138 नंबर पेज, बिल्कुल सेंटर में लाइन है और सेंटर में शब्द है, जैसे मदिरा की निंदा करने से कलाल दुखी हो, कुशील की निंदा करने से वैश्यादिक दुख पाएं, और खोटा खरा पहचानने की परीक्षा बतलाने से ठग दुखी हो, तो क्या करें? बोलो, तो क्या करें?
शिक्षा तो अच्छी देनी पड़ेगी।
इसी प्रकार यदि पापियों के भय से धर्मोपदेश न दें तो जीवों का भला कैसे होगा? ऐसा तो कोई उपदेश है नहीं जिससे सभी चैन पाएं। लो क्या क्या ये वाक्य कितना गजब का है, अपन ने पढ़ा नहीं था पांचवा अध्याय,
पहले इस बार नहीं पढ़ा, पहले तो पढ़ा है।
पहले पहले तो तीन बार पढ़ा है हमने। क्या कह रहे हैं बोलो? आई एस जैन साहब कितनी सुंदर बात कह रहे हैं, ऐसा तो कोई उपदेश है नहीं जिससे सभी चैन पाएं तथा वे विरोध उत्पन्न करते हैं, सो विरोध तो परस्पर करे तो होता है, परंतु हम लड़ेंगे नहीं, वे आप ही उपशांत हो जाएंगे, हमें तो अपने परिणामों का फल होगा। भैया तुम कितना भी लड़ो हमसे, हम तो लड़ेंगे नहीं, सीधी सी बात है। टोडरमल जी साहब कह रहे हैं 138 पेज, क्या गजब की बात कह दी है।
वो तो माफी मांगे और दे दें उनको।
साम मतलब कोई कोई व्यक्ति, मैंने गुरुदेव ने क्या किया जीवन पर्यंत बतलाइए, बोलो उल्लास भाई, गुरुदेव ने क्या किया जीवन पर्यंत? किसी ने उनका विरोध किया, किसी ने और कुछ किया, जो जो करते रहे सारे दुनिया भर में लोग, चाहे झंडे दिखा रहे हों, चाहे न्यूज़पेपर्स में लिख रहे हों, जो कुछ भी कर रहे हों, उन्होंने क्या किया? भैया हम तो लड़ेंगे नहीं, थोड़े समय में तुम अपने आप शांत हो जाओगे, जिनको जो होना हो फल तो अपने परिणामों का लगेगा। हम क्या करें, हम तो सत्य बात कह रहे हैं, हम तो वस्तु स्वरूप की बात कर रहे हैं, हम तो आगम की बात कर रहे हैं, हम तो जिनवाणी की बात कर रहे हैं भैया। अब तुम्हें नहीं जच रही है तो नहीं जचे, हम क्या करें? तुम्हें नहीं पसंद आ रही है तो नहीं पसंद आए। यहाँ इस पूरे दुनिया में तीन लोक में कौन है ऐसा क्या जिसका समर्थन सारे दुनिया में करने वाले लोग होंगे? टोडरमल जी ने तो स्पष्ट शब्दों में यहाँ कह दिया भैया, बहुत सुंदर है, तीन उदाहरण देकर के ये कह दिया। हम तो एक ही बात कहेंगे, भूले रहा भगवान छे भाई, क्या करें बापू। देखो जरा भूले हुए हैं। देखिए आगे आगे पढ़ते हैं अपन, नया पैराग्राफ देखिए, अगला पैराग्राफ। तथा अध्यात्म ग्रंथों से कोई स्वच्छंद हो, अरे नहीं नहीं साहब वो स्वच्छंद हो रहे हैं साहब, अरे भाई साहब वो स्वच्छंद हो रहे हैं, अरे वो हो रहा होगा, मैं क्या करूं। अध्यात्म ग्रंथों से कोई स्वच्छंद हो सो वे तो पहले भी मिथ्या दृष्टि था और स्वच्छंद हो गया तो क्या क्या बिगड़ गया उसका भाई। अध्यात्म ग्रंथ, अरे नहीं नहीं साहब अध्यात्म ग्रंथ पढ़ करके स्वच्छंद हो जाएंगे तो पहले सम्यक दृष्टि था क्या? पहले भी तो मिथ्या दृष्टि ही था ना, पहले भी मिथ्या दृष्टि था, अब भी मिथ्या दृष्टि ही रहा। इतना ही नुकसान होगा कि सुगति न होकर कुगति होगी, इतना ही हुआ है। तो संसारी है, तो जगत में ही रचा पचा हुआ, स्वर्ग में नहीं चला गया तो नरक में चला गया, और स्वर्ग में भी चला जाता तो कौन सा निहाल हो जाता है। है तो चतुर्गति रूप संसारी, मोक्ष मार्ग तो दोनों ही स्थितियों में नहीं था। इतना ही नुकसान होगा कि सुगति न होकर कुगति होगी, इतना ही होगा। परंतु अध्यात्म उपदेश न होने पर, अब बोलो अब क्या करें? आप तो ये कह रहे हो अध्यात्म उपदेश मत दो, तो अध्यात्म उपदेश न होने पर बहुत जीवों के मोक्ष मार्ग की प्राप्ति का अभाव होता है। बहुत जीवों के मोक्ष मार्ग की प्राप्ति का अभाव होता है भैया, बहुत जीवों के मोक्ष मार्ग की प्राप्ति नहीं होती है। आप क्या कर रहे हो? आप असली चीज बतलाइए, आप तो प्रॉफिट की बात बतलाइए। मैं आपसे कहता हूं बिजनेस कर रहे हैं, बोलो भाई साहब, अवनीश भाई बोलिए, ज्वेलरी का बिजनेस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? डायमंड का बिजनेस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? क्या कहेंगे आप? मेरे को एक डायमंड वाले मिले थे, उनके दिवाला निकल गया। और भाई साहब किसी भी व्यक्ति को डायमंड बिजनेस नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमने देखा था एक डायमंड बिजनेस वाले को, उनका दिवाला निकल गया। अब क्या करें?
अरे किसी एक व्यक्ति ने अपनी हरकतों की वजह से, किसी एक व्यक्ति के द्वारा अपनी ही डेढ़ अकल की वजह से, अपनी नासमझी की वजह से किसी तरह का कोई नुकसान हो गया उस व्यक्ति को, तो समझदार व्यक्ति को तो बिजनेस करना नहीं छोड़ना चाहिए। बोलो क्या करें? हजार उदाहरण निकाल सकते हो आप इस तरह के? नहीं, नहीं निकलेंगे हजार उदाहरण। एक एक कदम कदम पे निकाल लो ना। किसी व्यक्ति के गैस फट गई, गैस सिलेंडर फट गया तो आप गैस लेना चालू करना बंद कर देंगे। किसी व्यक्ति पर रोड पर चलते हुए ठोकर लग गई तो आप रोड पर चलना बंद कर देंगे।
वो तो भरे पड़े भरे पड़े उदाहरण हर समय।
तो नहीं है हजारों सैकड़ों उदाहरण, क्या खूब है उसमें, क्या है, हर कदम कदम पे उदाहरण है। मोबाइल का प्रयोग करने से किसी व्यक्ति को नुकसान हो गया, एक व्यक्ति का मोबाइल फट गया, तो अब तो आप मोबाइल का प्रयोग नहीं करेंगे ना। हमने पढ़ा था पहले, मोबाइल चार्ज पे लगा हुआ उसने काम में लिया तो उसका फट गया और उसका पूरा यहां से सब जल गया, तो अब आप नहीं करेंगे ना। बोलो,
सावधानी रखो भाई, सब जगह सावधान।
किस, किसी व्यक्ति के डोसा खाने से पेट में दर्द हो गया तो अब तो आप डोसे नहीं खाएंगे ना। कितने, कितने, जो चाहो उतने उदाहरण लगा लो आप। बोलो क्या कह रहे हैं भैया? देखिए प्रदीप पाटनी जी साहब क्या कह रहे हैं, एक व्यक्ति को होने वाले नुकसान का खामियाजा सारे दुनिया को क्यों भुगतना पड़े? एक व्यक्ति की स्वच्छंदता होने पर दुनिया को उस स्वच्छंदता से, स्वच्छंदता से बचाओ, उस कार्य से मत छुड़ाओ। अध्यात्म उपदेश न होने पर बहुत जीवों के मोक्ष मार्ग की प्राप्ति का अभाव हो जाएगा और इसमें बहुत जीवों का बहुत बुरा होता है, बहुत जीवों का बुरा होगा और बहुत बुरा होता है। इसलिए अध्यात्म उपदेश का निषेध नहीं करना, अध्यात्म उपदेश का निषेध नहीं करना। अध्यात्म साक्षात अमृत है, अध्यात्म साक्षात प्रयोजन की सिद्धि करने वाला है, अध्यात्म साक्षात मुक्ति को प्राप्त कराने वाला है। अध्यात्म तो अद्भुत बात है भाई साहब। अध्यात्म के बिना मोक्ष मार्ग शुरू नहीं होता, अध्यात्म के बिना सम्यक दर्शन नहीं होता, अध्यात्म के बिना आत्मानुभूति नहीं होती, अध्यात्म के बिना व्रतशील संयम आदि सच्चे नहीं होते। इसलिए अध्यात्म ही महत्वपूर्ण है। ये बात पंडित जी साहब ने कही। अब फिर कह रहे हैं, तथा कितने ही जीव कहते हैं कि द्रव्यानुयोग रूप अध्यात्म उपदेश है वह उत्कृष्ट है। उच्च दशा वालों को तो उनको कार्यकारी है, निचली दशा वालों को तो व्रत संयम आदि का ही उपदेश देना योग्य है। लो भैया, प्रश्न तो प्रश्न है, प्रश्नकर्ता का समाधान यदि आपको जानना हो तो कल मिलेंगे सुबह ठीक नौ बीस पर भारतीय समय के अनुसार। अभी की बात को हम यहीं विराम दे रहे हैं। बड़ा मार्मिक प्रश्न है कि भैया अध्यात्म का उपदेश तो लोग कहते हैं भैया समाज में ऐसा अध्यात्म की चर्चा है तो ऊंचे लोगों के लिए है, अपने लिए तो नहीं है, ऐसी बातें करते हैं लोग। अरे भैया इनको तो व्रत का उपदेश दे दो, इनको तो ये उपदेश दे दो, तो उनको टोडरमल जी साहब आगे समझा रहे हैं। चर्चा कल करेंगे अपेक्षित विस्तार से। आज आपको पता ही है दस लक्षण पर्व आज से शुरू हो गए हैं। शाम का विशेष कार्यक्रम है आज, आज और कल दो दिन के लिए, वीकेंड है ना ये, शनिवार रविवार के लिए।
एस जे आर एस की तरफ से, सिंगापुर जैन रिलीजियस सोसाइटी की तरफ से सारे पंथ हैं, दिगंबर श्वेतांबर सभी तरह के पंथ समुदाय उनके साथ में एकत्रित हैं। चर्चा करने वाले हैं मनुष्य जन्म की दुर्लभता और सार्थकता के संदर्भ में। समय है शाम को छः बजे, पौने छः से छः बजे तक हमारे चैतन्य धाम के आत्मार्थियों के माध्यम से, हमारे सचिन जी वहाँ जो हैं संभालते हैं, निर्देशक हैं वहाँ के, उनके माध्यम से भक्ति पौने छः से छः बजे तक, छः से सात बजे तक प्रवचन मनुष्य जन्म की दुर्लभता सार्थकता पर, सात से साढ़े सात बजे तक उन्हीं के माध्यम से कुछ शंका समाधान, आठ बजे से संयम प्रकाश के ऊपर प्रवचन। ये सब कार्यक्रम जैसा आज है उसी तरह से कल भी यथावत होगा। ढाई बजे क्षत्र चूड़ामणि सब बराबर चल रहे हैं। आप लोग उनका बराबर लाभ लेवें और उनको सूचित करें। नए लोगों के लिए, अनजान लोगों के लिए, बिल्कुल गैर स्वाध्यायी लोगों की दृष्टि से भी सरल बातें हम करने वाले हैं, तो आप उसका ध्यान रखें। जनवाणी स्तुति लिंक आपको समय से पौने छः बजे सारे ग्रुपों के ऊपर मिल जाएगी, कहीं से भी आप टच करके अंदर पहुंच जाएंगे। पौने छः बजे आपको राइट टाइम लिंक आपके व्हाट्सएप ग्रुपों के ऊपर, आपको टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर, सब जगह पर लिंक मिल जाएगी, अवेलेबल हो जाएगी। निज निधि निज में बताई, यह अनंत उपकार है, उसके लिए जिन वाणी माँ को वंदना शतवार है, वंदना शतवार है। नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो ऐर्याणं नमो जयाणं नमो लोये संविताणं नमो अरिहंताणं नमो।